Hello students, welcome back to my channel SUSHMITA SV। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल SUSHMITA SV पे। तो Class 10 आज हम पढ़ने वाले हैं a tiger in the zoo poem। बहुत ही प्यारा सा पोएम है tiger in the zoo poem जो है। तो आ, जो चैप्टर लाइक मैं पोएम शुरू करने से पहले आप लोगों से ये बोलना चाहती हूँ कि आज Class 10 jac Board का रिज़ल्ट आउट हो चुका है। एंड uh, बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं, मेरे टेंथ क्लास के स्टूडेंट्स हैं जिनकी, uh, जिनका रिज़ल्ट मुझे जानने को मिला एंड मुझे बहुत ही खुशी हुआ उनका रिज़ल्ट जान करके कि उनका अच्छा रिज़ल्ट हुआ है, फर्स्ट डिवीज़न पास किए हैं सब। तो मुझे बहुत खुशी हुई ये जानकर। तो सभी को जो भी मेरे चैनल से जुड़े हुए हैं, Class 10 में है, जिनकी अच्छी रिज़ल्ट हुई है, वो कमेंट बॉक्स पे ज़रूर कमेंट कीजिए कि आपका रिज़ल्ट कैसा हुआ है। और मेरे तरफ से आपको ढेर सारी बधाई, कॉन्ग्रेचुलेशन आपको, बहुत अच्छे से आगे भी इस तरीके से ही आप पढ़ाई कीजिए एंड कोई भी डाउट होने पे आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट कीजिए। तो आज हम पढ़ने वाले हैं a tiger in the zoo poem। और सबसे, अ, लाइक इम्पॉर्टेंट बात, जिन्होंने भी अभी तक मेरे चैनल को Subscribe नहीं किया है वो मेरे चैनल को ज़रूर Subscribe कीजिए, अपने दोस्तों के बीच Share कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा Share कीजिए। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो आप Like ज़रूर करें एंड कहीं पे भी आपको कोई डाउट होती है तो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट ज़रूर कीजिए। आप लोगों के सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। मैं अपने तरफ से पूरी मेहनत कर रही हूँ आप लोगों के लिए। डेली मैं आपके, अ, हेल्प के लिए वीडियो लेकर के आ रही हूँ। डेली आप लोगों का मैं आप लोगों के लिए वीडियोस अपलोड करती हूँ, ठीक है। मेरे चैनल पे आपको जो है क्लास 4 के 5 के भी वीडियोस मिलेंगे एंड मैं मैथ्स का भी आप लोगों के लिए छोटे-छोटे ट्रिक्स लेकर के आती हूँ एंड, अ, मेरे चैनल पे आपको जो है एसे वगैरह लेटर वगैरह भी आपको मिल जाएंगे। तो आइए चलते हैं, सबसे पहले हम पोएम की तरफ बढ़ते हैं। तो पोएम की तरफ बढ़ने से पहले ऑलवेज एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि इस पोएम के पोएट कौन है। तो जैसे a tiger in the zoo poem के पोएट कौन है, आप लोगों को ये जानना बहुत ज़रूरी है बिकॉज ये अक्सर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन एक मार्क्स में आ जाता है, ठीक है। तो कौन है poet a tiger in the zoo poem के? लेस्ली नॉरिस। लेस्ली नॉरिस जो है इस पोएम के पोएट है, ठीक है। इस पोएम में हम ये पढ़ने वाले हैं कि Tiger जो एक वाइल्ड एनिमल है, Tiger कैसा एनिमल है, हम लोग हमेशा पढ़ते हुए आए, पेट एनिमल वाइल्ड एनिमल पढ़ते हैं, तो कहीं पे भी हम लोग वा-, Tiger को पेट में नहीं रखते हैं क्योंकि हम लोग उसको पालते नहीं हैं, Tiger हम नहीं पालते, हम क्या करते हैं वो वाइल्ड एनिमल में रखते हैं क्योंकि Tiger जो है एक वाइल्ड एनिमल है, ठीक है। तो यहाँ पे हम पोएम में पढ़ेंगे कि Tiger जो एक वाइल्ड एनिमल है उसे जब किसी केज में बंद करके जू में रखा जाता है तो उसे कैसा लगता है, उसका क्या बिहेवियर है वहाँ, उसका क्या मूड है यहाँ पे, ठीक है।
यहाँ पे इस पोएम में एक बार पोएट ये बता, मतलब लाइक ये बताते हैं कि जू में टाइगर जो है वो कैसे चल रहा है, वो कैसे है और किस उसी पल वो दूसरे ही पल वो क्या बताएँगे हमें कि जब वो जो टाइगर है वो बाहर है, जंगल में है, जब वो फ्रीडम के साथ घूम रहा है तो उसका कैसा बिहेवियर है। ठीक है, तो आप जब हम इस पोएम को पढ़ेंगे तो आपको खुद समझ आएगा, ठीक है, कि वो टाइगर का क्या दर्द है, जो टाइगर जू में बंद है, जिसको जू में बंद करके रखा गया है, उसका क्या दर्द है। ठीक है, तो पोएम में यहाँ पे एक ऐसे टाइगर के बारे में देखेंगे हम जो जू में है, दूसरी ही तरफ हम ऐसे टाइगर को भी देखेंगे जो नेचुरल घर में है। नेचुरल घर टाइगर का कहाँ होता है? जंगल में है, फ्रीडम के साथ है। तो दोनों के कंपैरिजन को यहाँ पे दिखाया गया है पोएम में। ठीक है, तो हम यहाँ पे चलिए पोएम को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, He stalks in his vivid stripes the few step of his cage on pads of velvet quiet in his quiet rage. ठीक है, यहाँ पे देखिए poem, He stalks in his vivid stripe the few step of his cage on pads of velvet quiet in his quiet rage. तो टाइगर जो है वो अपने छोटे-छोटे कदमों से चल रहा है और कुछ ही कदम चल रहा है कि अपने केज की ओर, ठीक है, उसका केज ही मतलब लाइक उसका केज ही इतना छोटा होता है, आप जू में भी देखे होंगे, तो वो अपने केज में, अपने जो, अ, लाइक जहाँ पे वो है उसमें वो छोटे-छोटे कदम ले रहा है और उस केज में चल रहा है। ठीक है, जंगल की तरह तो वो उनका केज इतना बड़ा होगा नहीं कि वो बड़ी-बड़ी छलांग लगाएगा, दौड़ेगा। ठीक है, और टाइगर जब चल रहा है और उसकी पॉज जब मतलब लाइक उसकी जो पैर है, ठीक है, उनकी जो पॉज है वो ज़मीन पे बिल्कुल भी आवाज़ नहीं हो रही है, बिल्कुल क्वाइट है, उसके एंगर की तरह, उसके किस तरी किसकी तरह, एंगर की तरह। रेज मीन्स क्या होता है यहाँ पे? रेज मीन्स होता है एंगर, ठीक है, गुस्सा। रेज मीन्स क्या होता है? गुस्सा, एंगर। तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है? He stalks in his vivid stripe, जो उसके स्ट्राइप वाले शरीर के साथ वो जो है छोटे-छोटे कदम ले रहा है अपने केज में, on pads of velvet quiet, और उसका जो पॉज है, उसका जो पैर है, उसका मतलब वो जो पैर रख रहा है ज़मीन पे वो क्या है, बहुत ही धीरे-धीरे रख रहा है।
इन his quite raise, जिस तरीके से उसका जो रेज है, उसका जो गुस्सा है, लाइक एंगर है, वो दबा के रखा है, उसी तरीके से वो अपने पैर को भी काफ़ी दबा दबा के चल रहा है। अपने मन के अंदर वो क्या किया हुआ, अपने गुस्से को क्या किया है, दबा के रखा। क्यों? तो क्योंकि टाइगर, आप ही बताओ, अगर एक लाइक आपको अगर किसी कमरे में बंद कर दिया जाए और सिर्फ कहा जाए कि इस कमरे में ही आपको खाना दे दिया जाएगा और इस कमरे के चारों तरफ ही आपको सिर्फ जितना कमरा है उतना ही रहना, तो आप रह सकते हो? नहीं रह सकते हो ना। हमारे मन के अंदर भी खुशी क्या हो जाएगी, ख़त्म हो जाएगी। उसी तरीके से जब एक टाइगर को क्या किया गया है, बंद कर दिया गया है केज में, तो वो बिल्कुल खुश नहीं होगा ना। वो खुश होगा क्या? उसके अंदर एक गुस्सा है, ठीक है, और वो सब गुस्सा अपने दिल के अंदर क्या किया हुआ है, दबाया हुआ है, दबा के रखा है, ठीक है। जिस शांति से वो केज के अंदर चल रहा है, उसी शांति से उसने अपने अंदर क्या किया है, गुस्से को दबा के रखा है। वो बहुत धीरे धीरे चल रहा है। ऐसे भी टाइगर को आप देखे होंगे कि कभी भी अगर आप डिस्कवरी या फिर चैनल वगैरह में अगर आप टीवी में देखते होंगे कि जब वो अपने शिकार को भी पकड़ने जाते तो काफ़ी धीरे धीरे उसके पैरों की भनक तक भी नहीं लगती है उसके शिकार को, ठीक है। तो आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टैंजा की तरफ। He should be lurking in shadow, sliding through long grass, near the water hole where plump deer pass. ठीक है, तो नेक्स्ट स्टैंजा में ये बताया गया है कि एक्चुअली में टाइगर को कहाँ होना चाहिए। एक्चुअली में टाइगर को कहाँ होना चाहिए? टाइगर को कहाँ होना चाहिए था? उसे जंगल में होना चाहिए था। टाइगर को कहाँ होना चाहिए था? छुपना चाहिए था शैडो में, ठीक है। शैडो में मीन्स घास के पीछे उसको छुपना चाहिए था। वाटर पॉल देखे होंगे, वो जो डिस्कवरी में आप, आप भी देखते होंगे ना डिस्कवरी में, जहाँ पे डियर लोग पानी पीने आता है, छोटा सा पॉन्ड जैसा होता है, छोटू सा ऐसा जैसा, मतलब लाइक, और जहाँ पे टाइगर क्या करते हैं, उसको हंट करते हैं। वो लोग क्या करते हैं, घास में छिपे हुए होते हैं, और जैसे ही वहाँ टाइगर पानी, लाइक हिरन डियर जो है वो पानी पीने के लिए आता है, वैसे ही टाइगर धीरे धीरे उस ग्रास से निकलते हुए उसको क्या करते हैं, हंट करते हैं। तो पोएम में भी पोएट कह रहे हैं कि टाइगर को तो छुपना चाहिए ग्रास के पीछे कि कब मोटू सा, ठीक है, यहाँ पे प्लम का मतलब क्या होगा, मोटू सा, ठीक है, आ, कब मोटू सा डियर आएगा वाटर होल के पास पानी पीने और मैं उस पर अटैक करके उसे खा जाऊंगा। उस Tiger का नेचुरली मतलब लाइक नेचुरली उस उसे यही करना चाहिए था ना, बट अभी वो Tiger कहाँ है? जू में है। नेचुरली हम लोग Tiger को क्या देखते हैं, काफ़ी दहाड़े दहाड़ता है, या तो जब वो हंटिंग करने के लिए जाता है तो वो एकदम धीरे धीरे अपने पॉज को रखते हुए क्या करता है, जहाँ पे डियर पानी पीता है वाटर होल पे, वहाँ पे वो ग्रास के पीछे छिपा हुआ होता है और धीरे धीरे वो जाता है और उसको हंट करता है, उस हिरन को मार डालता है, पकड़ के अपने मुंह में लेके चला जाता है। हम लोग डिस्कवरी में ऐसा देखते हैं। तो यहाँ पे पोएट ने यही बताया है। पोएट ने पहले वाले स्टैंजा में क्या बताया कि पहले वाले स्टैंजा में जो लाइक Tiger है वो बहुत छोटे छोटे धीरे धीरे स्टेप लेता है अपने केज में और बहुत ही क्वाइट, बहुत ही धीरे धीरे एकदम दबा दबा के चलता है, जिस तरीके से वो अपने अंदर अपने गुस्से को दबा के रखा है। लेकिन Tiger को असली में होना क्या कहाँ चाहिए, नेक्स्ट स्टैंजा में बताया है पोएट ने, रियल में लाइक Tiger को कहाँ होना चाहिए, ग्रास के पीछे छुपा होना चाहिए, वाटर होल के पास, जहाँ पे क्या होगा, एक मोटू सा डियर आएगा और वहाँ पे वो क्या करेगा, उसको हंट करेगा, उसका शिकार करेगा। ठीक है, तो आइए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टैंजा की तरफ। He should be snarling around houses at the jungle's edge, baring his white fangs, baring his white fangs, his claws, terrorizing the village. यहाँ पे देखिए, यहाँ पे नेक्स्ट स्टैंजा में जो है, यहाँ पे क्या बोल रहे हैं कि Tiger को तो आराम से जंगल के एज पे घूमना चाहिए। कहाँ पे घूमना चाहिए उसको? जंगल के एज पे। जंगल के एज के आसपास देखिएगा बहुत सारा गांव होता है, विलेज होता है, तो वहाँ पे लेकिन कई बार Tiger आ जाता है तो विलेजर्स क्या हो जाते हैं, डर जाते हैं Tiger को देखकर। Tiger चाहे साइड से ही क्यों ना जाता हो, बस साइड में ही घूमते रहते हो, पर तब भी विलेजर्स वहाँ पे क्या होते हैं, डर जाते हैं। सही सी बात है, अगर हमारे ही पास यहाँ कोई दूर में भी हम देखेंगे Tiger को तो हम भी डर जाएंगे कि वो हमें क्या करेंगे, खा जाएंगे। उसी की उसी तरह से जब जो Tiger है वो एज जो होता है विलेजर्स विलेजर्स के बगल में जो एज होते हैं वहाँ पे जब वो साइड से भी गुजरता है तो विलेजर्स जो है वो डर जाते हैं उसके वाइट कलर के फैंस को देख के, मतलब उसके तीत को, फैंस मीन्स उसके तीत को देखकर और उसके क्लॉज देखकर विलेजर्स जो है वो डर जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे विलेजर्स उसके किस चीज़ को देख के डरते हैं, फैंस एंड क्लॉज को देखकर। ठीक है, पंजों को देखकर, उसके तित, बड़े बड़े तित को देखकर यहाँ पे विलेजर्स क्या हो जाते हैं, डर जाते हैं। यहाँ Tiger से लोग कितना डरते हैं, बट वहीं अदर हैंड देखिए क्या होता है, जू में लोग Tiger को देखने जाते हैं। हम लोग जाते हैं ना जू में देखने के लिए Tiger को, हमेशा हम लोग क्या करते हैं, कहीं जू जाते हैं तो वहाँ पे Tiger को भी देखते हैं, क्योंकि वो क्या होता है, पिंजड़े में कैद होता है, वहाँ पे वो केज में होता है, केज में बंद होता है। तो हम लोग क्या करने जाते हैं, Tiger को देखने जाते हैं। लास्ट स्टैंजा देखिए, नहीं ये नेक्स्ट स्टैंजा, नेक्स्ट स्टैंजा क्या है आपका यहाँ पे, नेक्स्ट स्टैंजा में है but he is locked in a concrete cell, his strength behind bars, stalking the length of his cage, ignoring visitor. देखिए बट वो ये सब नहीं कर सकता है, उसको कहाँ पे होना चाहिए था, पहले जो है उसको बोला गया, लाइक पोएट ने क्या किया, पहले क्या बोला कि उसको घास के पीछे होना चाहिए, उसको डियर को हंट करना चाहिए था। फिर कहा नेक्स्ट स्टैंजा में कि वो जब विलेजर्स लाइक एज के तरफ से गुजरता है तो विलेजर्स जो है उसको देख के डर जाते हैं। और क्या होता है, उसके लंबे लंबे तीत को देखकर, उसके क्लॉज के देखकर विलेजर्स जो है डरते हैं। बट अब वो ये सब नहीं कर सकता, वो एज पे नहीं घूम सकता है, वो लाइक जंगल में नहीं घूम सकता है, क्योंकि वो कहाँ है, वो जो है सीमेंट के सेल में लॉक है। बार मीन्स क्या होता है, जो लोहे की जो रॉड होती है उसके पीछे उसकी स्ट्रेंथ है। यहाँ पे देखिए बार्स दिया हुआ है ना, his strength behind bars, तो बार्स उस जो लोहे का जो रॉड है उसके पीछे जो है Tiger की स्ट्रेंथ है। और वो धीरे धीरे चल रहा है अपने केज में, सभी विजिटर को इग्नोर करते, वो विजिटर्स को क्या कर रहे, इग्नोर कर रहे, जितने लोग देखने जा रहे हैं वो धीरे धीरे अपना केज में चल रहा है। बस उसके अंदर क्या है, एक दर्द छिपा हुआ है, क्योंकि उसे भी फ्री होना है। हर इंसान को फ्री होना होता है, हर इंसान चाहता है कि मैं आज़ाद रहूँ, है ना। हम लोग भी चाहते हैं ना कि हम आज़ाद रहे, हम भी जहाँ चाहे जा सकते हो, एक रूम में सिर्फ ना रहे। लेकिन यहाँ पे क्या किया गया है, एक Tiger को हम लोग केज के अंदर बंद करके जू में रख दिए हैं। आइए देखते हैं नेक्स्ट स्टैंजा की तरफ। नेक्स्ट स्टैंजा है, नेक्स्ट स्टैंजा में क्या बोला गया है, he hears the last voice at night the patrolling cars and stares with his brilliant eyes at the brilliant stars. ठीक है, उसको आखिरी वॉइस आती है रात को, किसको, Tiger को। उसको आखिरी वॉइस आती है रात को जब पेट्रोलिंग कार आती है जू में देखने के लिए कि कोई गेट तो खुला नहीं रहेगा। हर रात को वहाँ पे जू में चेकिंग होता है कि मतलब वो लोग चेक करते देखते कि कोई गेट नहीं खुला रह गया ना किसी जानवर का, या फिर कोई इंसान यहाँ जू में ही तो नहीं रह गया। तो उसको उस वक्त आखिरी वॉइस आती है किसको, Tiger को, जब पेट्रोलिंग कार आती है जू में देखने के लिए कि कोई गेट तो खुला नहीं रह गया या फिर कोई जू में तो नहीं रह गया।
और उस वक्त Tiger अपनी ब्रिलियंट आईज के साथ ब्रिलियंट स्टार को देख रहा होता है। क्या करते हैं वो? ब्रिलियंट अपने आईज के साथ ब्रिलियंट स्टार्स को देख रहा होता है। आप लोग देखे होंगे रात में कोई भी जो जानवर होते हैं उनकी आंखें क्या होती है, चमकती है रात को। आप डॉग का भी देख लोगे वो चमकता है, बिल्ली का तो चमकता ही है। तो यहाँ तारों को देखना मतलब क्या है, एक डिज़ायर है। यहाँ तारों को वो देख रहा है, इसका मतलब क्या है, डिज़ायर से मतलब है कि उसको भी एक डिज़ायर है। किस चीज़ के लिए? फ्रीडम के लिए। फ्रीडम के लिए वो डिज़ायर है। तो वो Tiger भी चाहता है कि उसको फ्रीडम मिले और वो जंगल में आराम से घूमे। तो इस पोएट, लाइक इस पोएम में जो है यही है, इस पोएम में यही पोएट ने जो है एक Tiger को केज के अंदर रखकर और एक Tiger को बाहर रखकर, मतलब ये बताया है, दोनों में डिफरेंस को बताया है कि जब लाइक Tiger जो है केज में होता है तो उसे कैसा लगता है और Tiger जब बाहर होता है तो वो क्या-क्या कर सकता है, ठीक है। और यहाँ पे पोएट का नाम आपको ज़रूर याद रखना है कि इस पोएट का नाम क्या है, लेस्ली नॉरिस, क्योंकि अक्सर एग्ज़ाम में जो है वन मार्क्स के क्वेश्चन में ये पूछा जाता है कि ये tiger in the zoo poem के पोएट कौन है। जब मैं आप लोगों के लिए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस लेकर के आऊँगी तो ये रहेगा ही रहेगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये ऑलवेज पूछा जाता है। तो ये जो चैप्टर है, लाइक सॉरी ये जो पोएम है, वो पोएम जो है यही बताता है आपको, डिफरेंस बता रहा है कि एक Tiger को क्या-क्या बाहर में वो करता है, क्या-क्या करना चाहिए, और अभी जब वो केज के अंदर बंद है तो वो किस तरीके से अपने मन मार के धीरे-धीरे केज के अंदर चल रहा है और उसका जो स्ट्रेंथ है वो बार्स के अंदर ही है, और उसे जो है लाइक Tiger को क्या करना चाहिए, ग्रास के पीछे छिपना चाहिए। Tiger को वो, लाइक Tiger जो है डियर को हंट करता है छिप के, धीरे-धीरे अपने लाइक धीरे-धीरे पैर दबा दबा के जाता है और उसको हंट करता है। लेकिन वो जब लाइक केज के अंदर है तो वो सारी चीज़ें वो नहीं कर सकता है। वो क्या है, अपना मन मार के शांति से, मतलब अपने अंदर क्रोध को छुपा के क्या किए हुए है, बैठा हुआ है, केज के अंदर है। तो बहुत ही प्यारा सा ये पोएम है, आप लोग इस पोएम को बहुत अच्छे से पढ़िए। I hope आप लोगों को बहुत अच्छे से ये पोएम समझ में आ गया होगा, ठीक है। तो इस पोएम को बहुत अच्छे से पढ़िए। जब हम नेक्स्ट क्लास में जब हम मिलेंगे तो मैं इस, like a tiger in the zoo poem का मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आप लोगों के लिए लेकर के आऊँगी। इसके बाद मैं question answer भी आप लोगों के साथ डिस्कस करने वाली हूँ। तो अभी से मन लगा करके पढ़िए। एंड class 10, अगर आप लोगों को ये नहीं लिखना है कि हाँ आपको कितने परसेंटेज आए, एटलीस्ट आप यहाँ पे फर्स्ट डिवीज़न या सेकंड डिवीज़न जो भी आए, फर्स्ट डिवीज़न आए तो आप फर्स्ट डिवीज़न ही मेंशन कीजिए कि हाँ मैं फर्स्ट डिवीज़न आया हूँ। मुझे सुनकर अच्छा लगेगा, क्योंकि मुझे जानकर अच्छा लगेगा, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे पिंग किया, कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे बताया फ़ोन करके कि दीदी मेरा फ़र्स्ट डिवीज़न आए हैं, मेरे इतने परसेंटेज आए हैं। तो मुझे सुन के बहुत अच्छा लगा, बहुत खुशी हुई। तो अगेन आप लोग सभी को कॉन्ग्रेचुलेशन मेरी तरफ से, ठीक है। बहुत अच्छे से स्टडी कीजिए। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।